मैं हूं KHUSHAL kumar और आज हम बात करने वाले हैं टाटा की तरफ से आने वाली सेफेस्ट प्रीमियम हैचबैक कार के बारे में। इसके मैंने आपको बेस वेरिएंट भी दिखा दिया, टॉप वेरिएंट भी दिखा दिया। वो बात करता हूँ बेस वेरिएंट के बारे में, तो उसमें आपको कोई भी फीचर्स देखने के लिए नहीं मिलते हैं। आफ्टर मार्केट बल्क कराने की या फिर शोरूम से कराने की जरूरत जरूर पड़ेगी उसमें। जो टॉप वेरिएंट अगर आपको उसका प्राइस ज़्यादा लगता है तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन बन जाता है कि आप इसका XM plus variant को कंसीडर कर सकते हैं, जिसमें आपको सेवन इंच का टच स्क्रीन एंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है एंड्रॉइड ऑटो एंड एप्पल कारप्ले के साथ। और जितने भी बेसिक फीचर्स होते हैं वो आपको सारे XM plus variant में जरूर मिल जाएंगे। और एक एक करके सारे फीचर्स देखने वाले हैं हम इस कार के। और सबसे पहले स्टार्ट करता हूं मैं इस कार की की से ही, फ्लिप की मिलने वाली है। और फिर ये रही tata altroz, फ्रंट प्रोफाइल कुछ इस तरह की है कार की। और ये रही हेडलाइट, हेलोजन बल्ब मिल जाएगा आपको इसकी हेडलाइट में, और इंडिकेटर में भी बल्ब मिलेगा। और क्रोम लाइन जा रही है एक हेडलाइट से लेके दूसरी हेडलाइट तक। ऊपर की साइड आपको पियानो ब्लैक फिनिश में लाइन मिल जाएगी, बीच में टाटा का लोगो और ग्रिल। इसमें आपको कोई भी डीआरएल्स हो गया, फोग लैम्प्स हो गया, कुछ भी ऐसा देखने के लिए नहीं मिलेगा। यहाँ पर सिर्फ आपको उसकी हाउसिंग मिलेगी। और फिर ये रही साइड प्रोफाइल इस कार की। 16 इंच के आपको इसमें स्टील व्हील्स मिल जाएंगे विद व्हील कवर्स। 195 बाई 55 are 16 इनकी प्रोफाइल है। इंडिकेटर फेंडर पे मिल जाता है आपको, इसके टॉप वेरिएंट में भी आपको इंडिकेटर इस कार के फेंडर पे मिलता है। पियानो ब्लैक फिनिश में मिल जाएगा ओ आर बी एम इस कार का। विंडो के नीचे की साइड आपको यहाँ पर पियानो ब्लैक फिनिश मिल जाती है। फ्रंट डोर हैंडल आपको बॉडी कलर का मिल जाएगा। कुछ इस तरह की लगती है साइड प्रोफाइल इस कार की। और ये रही बैक प्रोफाइल इस कार की। यहाँ पर आपको हाई माउंट स्टॉप लैंप मिल जाएगा, पियानो ब्लैक फिनिश मिल जाएगी आपको यहाँ पर। वाइपर, डिफोगर, बोशर आपको कुछ नहीं मिलेगा इसके XM plus variant में। वोकल फॉर लोकल का स्टिकर, टाटा का लोगो, altroz लिखा गया है स्पेस देकर। फिर कुछ इस तरह की टेल लाइट मिल जाती है आपको इस कार में। पार्किंग सेंसर्स मिल जाएंगे, रिफ्लेक्टर्स मिल जाएंगे नीचे की साइड। तो चलिए फिर मैं आपको इस कार का बूट दिखाता हूँ, फिर कितना स्पेस मिल जाता है आपको इस कार के बूट में। तो इस कार में आपको 345 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है।
पार्सल ट्रे भी मिल जाएगी आपको। यहाँ पर आपको स्पेयर व्हील भी दिया जाएगा। तो चलिए फिर ये तो था इस कार का एक्सटीरियर लुक, जो भी आपको मिल जाता है वो तो मैंने आपको दिखा दिया है। मैं आपको इस कार का इंटीरियर दिखाता हूँ, फिर क्या क्या ऑफर करा जाता है आपको इस कार के इंटीरियर में। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ORVM मिल जाते हैं आपको, इसके कंट्रोल्स मिल जाएंगे आपको यहाँ पर। जो डोर है वो आपको पूरा डुअल थीम में मिल जाएगा, ब्लैक एंड बीच कलर के कॉम्बिनेशन में। डोर ओपनर ब्लैक कलर, चारों पावर विंडो कंट्रोल्स, स्पीकर। वो बाहर से देखने में कुछ इस तरह का लगता है इंटीरियर इस कार का। तो इंटीरियर कुछ इस तरह का मिल जाता है आपको इस कार का, ब्लैक एंड बीच कलर के कॉम्बिनेशन में, जो कि देखने में कुछ इस तरह का लगता है। और ये रहा इस कार का स्टीयरिंग व्हील, बीच में टाटा का लोगो मिल जाएगा। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल सिर्फ आपको एक साइड मिलेंगे, दूसरी साइड आपको स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स नहीं मिलने वाले। के स्टीयरिंग व्हील पर आपको कोई भी क्रोम या फिर पियानो ब्लैक फिनिश देखने के लिए नहीं मिलेगी। बेसिक सा स्टीयरिंग व्हील है इस कार का। तो ये चलिए फिर मैं आपको इस कार का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिखा देता हूँ। तो ये जैसे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाएगा आपको इस कार में। ये रहा इस कार का आरपीएम मीटर, स्पीडोमीटर, बीच में एमआईडी दी जाएगी आपको, जिसमें आपको उसका फ्यूल का पता चलता रहेगा, वो कितना चल चुकी है कार वो भी आपको उसमें दिखता रहेगा, और क्या माइलेज देगी वो भी आपको इसकी एमआईडी में दिखता रहेगा। कुछ अलर्ट लाइट्स भी मिल जाएंगी आपको इसमें। तो कौन सा डोर ओपन है जिसे आप देख सकते हैं वो भी आपको इसकी एमआईडी में दिखता रहेगा। और ये रहा इस कार का इंफोटेनमेंट सिस्टम, 7 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाएगा Android Auto and Apple CarPlay के साथ। हरमन का रहने वाला है ये। और नीचे की साइड आपको एसी वेंट्स मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको क्रोम मिल जाएगा, बीच में हजार्ड लाइट का बटन, altroz क्रोम में स्पेस देकर लिखा गया है। और मैनुअल एसी मिलने वाली है आपको, जिसके कंट्रोल्स आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। 12 वोल्ट का पावर सॉकेट मिल जाएगा, यूएसबी पोर्ट मिल जाएगा। फिर आपको थोड़ा सा स्पेस यहाँ पर मिलने वाला है। और 5 गियर मैनुअल ट्रांसमिशन में रहने वाली है कार, जिसका गियर नॉब कुछ इस तरह का है। और यहाँ पर इसके आपको
Economy drive mode.
यहाँ पर आपको ड्राइव मोड का बटन मिल जाएगा, जिससे आप प्रेस करके इसमें drive modes को Change कर सकते हैं।
City drive mode activated. Economy drive mode activated.
जब आप इसको प्रेस करेंगे तो इकोनॉमी या फिर जो सा भी आप मोड लगाएंगे उसकी आपको साउंड सुनाई देगी। यहाँ पर आपको स्पेस मिल जाएगा, दो का फोल्डर और ये रहा इस कार का हैंड ब्रेक। तो को ड्राइवर साइड एसी वेंट कुछ इस तरह का मिल जाएगा आपको, क्रोम मिल जाएगा वहां पर। और ये रहा इस कार का ड्राइवर साइड एसी वेंट, यहाँ पर भी आपको क्रोम मिलने वाला है।
तो चलिए फिर मैं आपको इस कार का ग्लव बॉक्स दिखाता हूँ, फिर कितना स्पेस मिल जाता है आपको इस कार के ग्लव बॉक्स में। जब आप यहाँ से प्रेस करेंगे तो आपकी कार का ग्लव बॉक्स खुल जाएगा। तो वैसे आप देख सकते हैं कुछ इतना स्पेस है इस कार के ग्लव बॉक्स में, काफी बढ़िया स्पेस है जैसे आप देख सकते हैं। और ये रहा इस कार का को driver side door, butter bottle space, document रखने के लिए स्पेस मिल जाएगा आपको। Speaker, power window, beige colour and black colour combination है इसके डोर में। ग्रैब हैंडल मिल जाएगा, एडजस्टेबल हेडरेस्ट है फ्रंट में, पर लेकिन बैक में आपको फिक्स्ड हेडरेस्ट मिल जाते हैं। और कुछ इस तरह की सीट्स हैं इस कार की। और ये रहा इस कार का driver side sun visor, vanity mirror नहीं मिलेगा आपको, टिकट होल्डर मिलने वाला है सिर्फ। और ये रहा इस कार का I R B M, day night adjustment भी नहीं मिलने वाली आपको इसमें। कैबिन लैंप छोटा सा मिल जाएगा आपको, वॉइस कमांड के लिए मिल जाएगा आपको यहाँ पर माइक। और ये रहा इस कार का को driver side sun visor, vanity mirror आपको यहाँ पर भी नहीं मिलने वाला है। तो चलिए फिर कुछ इस तरह का था इस कार का फ्रंट सीट पर बैठकर जो भी कुछ आपको मिल जाता है फ्रंट सीट पर वो मैंने आपको दिखा दिया है। तो चलिए फिर मैं आपको इस कार की रियर सीट पर चलकर दिखा देता हूँ, फिर कितना स्पेस आपको वहां पर मिल जाएगा। और जो ड्राइवर सीट है अपनी हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर देता हूँ, फिर आपको आइडिया हो जाएगा कितना लेग रूम आपको वहां पर मिल जाता है। और ये रहा बैक डोर, ये भी डुअल थीम में मिल जाएगा आपको, ब्लैक एंड बीच कलर का combination, door opener black colour, power window, water bottle के लिए स्पेस, डॉक्यूमेंट के लिए स्पेस। तो वैसे आप देख सकते हैं कुछ इतना लेग रूम आपको इस कार में मिल जाता है। और रियर सीट पर बैठकर कुछ इस तरह का लगता है डैशबोर्ड इस कार का। वो केबिन लैम्प आपको फिर आपको कोई यहाँ पर नहीं मिलता है इसके रूप में, एक आपको सिर्फ फर्स्ट फ्रंट में ही मिल जाता है, जैसे मैंने आपको बता ही दिया। फ्रंट में आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं और बैक में आपको फिक्स्ड हेडरेस्ट मिल जाते हैं कुछ इस तरह के। ग्रैब हैंडल मिल जाएगा और आपको रेयर में कोई भी एसी वेंट देखने के लिए नहीं मिलेगा, सिर्फ आपको यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस मिलने वाला है, नहीं आपको यहाँ पर कोई भी पावर सॉकेट मिलेगा। तो ये कुछ इस तरह का है इस कार का इंटीरियर। तो यहाँ पर आपको कोई भी आर्मरेस्ट नहीं मिलता है। तो चलिए फिर कुछ इस तरह का था इस कार का इंटीरियर, जो भी कुछ आपको इस कार के इंटीरियर मिल जाता है वो मैंने आपको सब कुछ दिखा दिया है।
तो चलिए फिर कुछ तरह का था इस कार का बुक जो जो फीचर्स आपको इस कार के इंटीरियर एशिया मिल जाते हैं वो मैंने आपको दिखा दिए हैं। और आपको इस कार की और ब्रांड की वीडियो देखनी है फिर आप किसी और कार का बुक राउंड देखना है तो आप मेरे चैनल को विजिट कर सकते हैं। और आपको फ्यूचर में ऐसी वीडियो देखनी है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।